भारत में तीसरे नम्मर की टेलिकॉम कंपणी वोड़ाफोन आइडिया बंद हो जाएगी अगर उसे सरकारी फंड नहीं मिला तो ऐसा कहना है कुमार मंगलम बिडला का। हिंदुस्तान टाइम्स के लीडर्शिप समिट में बिडला से जब वोड़ाफोन आइडिया के भविश्य के बारे में सवाल पुझा गया तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि अब बिडला ग्रूप वोड़ाफोन आइडिया में कोई निवेश नहीं करेगा। साथ ही ये भी कहा कि अगर सरकारी रहत नहीं मिलती है तो वो अपनी दुकान बंद कर देंगे। बता दें पिछले साल रिलाइंस जीयों से मुकाबला करने के लिए दोनों कमपनियों ने हाथ मिलाया था।